जय माँ विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब परिवार फेसबुक पेज पे। महाशिवरात्रि का परम पवित्र पावन पर्व आने वाला है। इस दिन की महत्ता क्या है, इस दिन किस प्रकार से विशेष विधि विधान से हम सभी पूजन करें कि हमें पूजन का विशेष फल प्राप्त हो, और साथ ही इस दिन पूजन करने का समय कौन कौन सा है, क्योंकि शिवरात्रि के दिन, महाशिवरात्रि के दिन रात्रि काल में चार पहर पूजन करने का विधान है। उन चार पहरों में सही समय पर अगर हम भगवान सदाशिव की पूजन करते हैं तो हमें, हम पर भगवान शिव की अनन्य कृपा बरसती है, उनका विशेष आशीर्वाद प्राप्त होता है। इसकी चर्चा हम आज के वीडियो में करेंगे। आपके स्क्रीन पे चारों पहर के पूजन का समय, महानिशीथ काल के पूजन का समय और साथ ही व्रत का पारण इत्यादि कब करना है उसका पूरा समय लिखा हुआ मिलेगा, लिखा जाता रहेगा। आप लोग कृपया उसे देखते रहिए और साथ ही महाशिवरात्रि पर्व को लेकर के और जो भी विशेष बातें हैं उन सभी का भी साथ में स्मरण कर लें, ताकि आपका समर्पण अच्छे प्रकार से हो, उस दिन सही तरीके से समर्पित होकर के आप सेवा पूजा भगवान शिव के लिए कर सकें। शिव महापुराण के विश्वेश्वर संहिता में इस बात का वर्णन है कि जब ब्रह्मा और विष्णु जी के मध्य इस बात को लेकर के आपस में इस कि मैं श्रेष्ठ हूँ, श्रेष्ठता को सिद्ध करने के लिए होड़ लग गई कि मैं श्रेष्ठ हूँ, मैं श्रेष्ठ हूँ, तब भगवान सदाशिव दोनों को के मध्य ज्योतिर्लिंग के रूप में, अग्नि स्तंभ के रूप में प्रकट हुए थे प्रथम बार। तो जब अग्नि स्तंभ के रूप में भगवान सदाशिव प्रकट हुए उस समय तिथि थी मार्गशीर्ष कृष्ण पक्ष तृतीया और नक्षत्र था आत्रा। बहुत सारे लोग जो है यहाँ पे थोड़ा यह गलती कर देते हैं, जानकारी में लिखा हुआ भी आपको जगह जगह मिल जाएगा कंटेंट की इस दिन शिव जी जो है प्रथम बार प्रकट हुए थे अग्निस्तंभ के रूप में, इसलिए, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। भगवान शिव जो है मार्गशीर्ष मास में प्रकट हुए थे और उसके पश्चात जब प्रकट हुए तो ब्रह्मा और विष्णु जी और छोर पता लगाने के लिए गए। ब्रह्मा जी हंस का रूप धारण किए, विष्णु जी शुक्र का रूप धारण किए, वो नीचे की ओर गए, ब्रह्मा जी ऊपर की ओर गए। दोनों कोई के बीच में यह निश्चय हुआ था कि जो भी और छोर पता लगा के पहले आ जाएगा वही श्रेष्ठ होगा। तो ब्रह्मा जी ऊपर गए खोजते खोजते, तो ऊपर से एक फूल गिरता हुआ दिखा जो केतकी का, केवड़ा का फूल था। तो बहुत कल्प बीत गए थे, बहुत समय बीत गया था, करोड़ों वर्ष व्यतीत हो चुके थे। एक कल्प में लगभग चार अरब वर्ष होता है, उससे भी कई कई वर्ष अधिक बीत चुके थे हम लोगों को मनुष्य के जीवन के अनुसार। तब ब्रह्मा जी उस केतकी के फूल से बोले कि तुम झूठी गवाही दे देना, तुम बोल देना कि हम इस अग्निस्तंभ का आखिरी ऊंचा हिस्सा जो है, आखिरी सिरा जो है वो प्राप्त कर लिए हैं, देख लिए हैं, इससे हम श्रेष्ठ हो जाएंगे, हम तुमको अनेकों वरदान देंगे। यह बोल करके साथ लेकर के चले आए। विष्णु जी निराश होकर के वापस लौटे क्योंकि उनको उस अग्निस्तंभ का अंत नहीं प्राप्त हो पाया। तो विष्णु जी उस परिस्थिति में भी सत्यवादिता को नहीं छोड़े, सत्य बोले।
ब्रह्मा जी झूठ बोल दिए और वो अपने को श्रेष्ठ बना दिए। विष्णु जी के द्वारा वो पूजित हुए। सोलह उपचारों से विष्णु जी ब्रह्मा जी के यहाँ पूजा किए हैं, क्योंकि ब्रह्मा जी ऐसा बोले थे कि श्रेष्ठ हो गए और केतकी का पुष्प भी झूठ बोला, गवाह दिया कि हाँ ये देख चुके हैं। तब यह जब हो गया कृत्य, तब भगवान शिव क्रोधित होकर के उनके समक्ष उसी अग्निस्तंभ के अग्निस्तंभ में से प्रकट हुए सामने। और फिर जब वो क्रोधित होकर के प्रकट हुए तो उनके ललाट से, दोनों भुकृटियों के मध्य से, भावों के मध्य से एक विकराल पुरुष जन्म लिए प्रकट हुए, जो कि काल भैरव थे। और झूठ बोलने वाले, असत्य वादन वादन करने वाले ब्रह्मा जी के पांचवें मस्तक को वो अपने नाखूनों से काट डाले और ब्रह्म कपाल लेकर के उनको ब्रह्म हत्या का दोष लगा भैरव जी को। और फिर ब्रह्मा जी क्षमा याचना किए, विष्णु जी भी क्षमा याचना मांगे उनके तरफ से। अब शिव जी शांत हुए, लेकिन ब्रह्मा जी को श्राप दिए कि मृत्युलोक में तुम्हारी पूजन नहीं होगी। लेकिन वही वरदान भी दिए कि यज्ञ इत्यादि कर्म में और विश्वकर्मा के स्वरूप में तुम्हारी पूजन हर जगह होगी। तो यह जो वरदान और बहुत सारे वरदान मिले, उसी दिन पंचाक्षरी स्वरूप की उत्पत्ति हुई, पंचानन महादेव, पंचाक्षरी मंत्र का उपदेश, दीक्षा प्रणव गायत्री का उपदेश, दीक्षा गायत्री, उसी दिन त्रिपदा गायत्री प्रकट हुई। यह सारा का सारा चीज़ उस दिन हुआ जब फाल्गुन शुक्ल कृष्ण पक्ष त्रयोदशी चतुर्दशी से युक्त तिथि था। इसी को महाशिवरात्रि कहा गया है। और उसी दिन भगवान शिव जो है सब पे कृपा करते हैं विशेष रूप से। तो यह कथा थी और साथ ही आप लोगों के स्क्रीन पे सारा यह समय प्रथम पहर से लेके चौथे पहर का, महानिशित काल का और पारण इत्यादि का समय दिखा दिया गया है। इसके अनुसार आप लोग उस दिन व्रत कीजिए, उपवास कीजिए और चारों पहर में पंचोपचार, दसोपचार जितना हो सके उस अनुसार पूजन आरती, भगवान शिव का नाम मंत्र जप या स्तोत्र इत्यादि का पाठ कीजिए, भगवान शिव के कृपा आशीर्वाद को प्राप्त कीजिए। जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।